Hello dear students, welcome back to my channel scholarship tutor. तो बहुत खुशखबरी की बात है कि हम लोगों ने अपने तीन पार्ट में सबसे पहले मैट का नब्बे का नब्बे पेपर देख लिया अच्छे से अच्छे से अच्छे से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न थे हम लोगों ने मैट का पूरा देख लिया है। और चौथे पार्ट में हमने देखा था विज्ञान के 35 प्रश्न, और आज के इस वीडियो में हम लोग सामाजिक विज्ञान के 35 प्रश्न और आपके गणित विषय से 20 प्रश्न जो पूछे जाने हैं यानी वो सारा डिस्कस कर लेंगे। यानी कि पूरा का पूरा 180 क्वेश्चन जो आपका इस बार आने वाला है nmms परीक्षा में, उसके मॉडल पेपर का पूरा प्रश्न हम लोग डिस्कस कर लेंगे। आप लोगों ने नहीं देखा तो जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। सारा पार्ट वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया आपके लिए। ओके, तो आइए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में पहले प्रश्न के साथ। सामाजिक विज्ञान का प्रश्न, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का कितना प्रतिशत है? जल्दी बताइए। तो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का कितना प्रतिशत है? जीरो दशमलव जीरो एक परसेंट, जीरो दशमलव नौ तीन परसेंट, जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट या फिर जीरो दशमलव जीरो छः प्रतिशत। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट। और एक बात और आप याद रख लीजिएगा कि आपका जो O2 होता है यानी कि ऑक्सीजन जो होता है उसका परसेंटेज आपके वायुमंडल में कितना होता है, तो उसका प्रतिशत वायुमंडल में इक्कीस प्रतिशत है। और नाइट्रोजन भी कभी-कभी पूछा गया है कि वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की कितना प्रतिशत है, वो कितना प्रतिशत मौजूद है, तो आप इसका पचहत्तर परसेंट लिख सकते हैं। ठीक है, याद रखिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का भी। और कार्बन डाइऑक्साइड का तो आपको याद ही रखना है जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर अड़तीस, पृथ्वी पर मौजूद समस्त जल का कितना प्रतिशत जल पीने योग्य है? आपको पता होगा कि हमारी पृथ्वी जो है तीन चौथाई पानी से घिरा हुआ है, लेकिन उसमें जो जल पीने योग्य है उस, उसका प्रतिशत काफ़ी कम है। तो वो कितना कम है? दो प्रतिशत है या फिर दो दशमलव पाँच प्रतिशत या फिर तीन प्रतिशत या फिर तीन दशमलव पाँच प्रतिशत। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से बताइए। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, तीन प्रतिशत। ठीक है, आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, वह भूमि जिस पर फलदार वृक्ष उगाए जाते हैं कहलाती है। तो वह भूमि जिस पर फलदार वृक्ष उगाए जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए। अभी वीडियो को रोकिए, बाद में आप भूल सकते हैं। अभी वीडियो को रोक के और मुझे इसका आंसर बता के जाइएगा। ठीक है, एस डब्ल्यू इसका है, उनचालीसवां प्रश्न आपका एस डब्ल्यू हो गया। आपको बताना है कि वह भूमि जहाँ पर फलदार वृक्ष उगाए जाते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग? कृषि भूमि, चारागाह भूमि, बंजर भूमि या फिर उद्यान भूमि। ठीक है, बताइएगा ज़रूर, मुझे इंतजार रहेगा। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एपिको आंदोलन का संबंध किस राज्य से है? तो एपिको आंदोलन का संबंध आपके किस राज्य से है, जल्दी से बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कर्नाटक राज्य से। एपिको आंदोलन का संबंध कर्नाटक राज्य से है। आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, रसदार फलों वाले वन पाए जाते हैं।
तो रसदार फलों वाले जो वन होते हैं वो किस प्रकार के वन में पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर भूमध्य सागरीय वन। भूमध्य सागर वन में रसदार फल वाले वन पाए जाते हैं, भूमध्य सागरीय वन में। ठीक है, आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, राजस्थान जनसंख्या 2011 के अनुसार राजस्थान का लिंगानुपात कितना है? तो जल्दी से बताइए। तो यहाँ पर राजस्थान का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यहाँ पर 928 प्रति हज़ार पर इतनी 928 प्रति हज़ार पर, ठीक है, लिंगानुपात है इसका। आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न यहाँ पर है, सॉरी, तो अंत्योदय योजना का संबंध किस, उससे पहले भी प्रश्न है, रुकिए थोड़ा सा वेट कीजिए आप लोग। जनसंख्या 2011 के अनुसार राजस्थान का साक्षरता प्रतिशत कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन, छियासठ परसेंट। राज्य के मुख्यमंत्री को यहाँ पर, यहाँ से काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न आपका प्रारंभ होता है। राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, जल्दी से बताइए। तो जिस प्रकार देश स्तर पर, पूरे राष्ट्रीय स्तर पर, जैसे राष्ट्रपति जो होते हैं आपके, तो राष्ट्रपति के राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है? तो आपको पता होगा कि सर्वोच्च न्यायालय के उच्च न्यायाधीश जो होते हैं वो राज राष्ट्रपति की नियुक्ति करते हैं। उसी प्रकार से राज्य के मुख्यमंत्री को नियुक्त करता है, कौन नियुक्त करता है, जल्दी से बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर राज्यपाल। राज्यपाल जो होते हैं वो राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करते हैं। आपको पता, जिस प्रकार से यहाँ पर संवैधानिक रूप से राष्ट्र प्रमुख राष्ट्रपति को माना जाता है राष्ट्रीय स्तर पर, उसी प्रकार से आपके राज्य स्तर पर संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल को माना जाता है, जबकि मुख्यमंत्री के पास अधिकतर पावर होते हैं सब कुछ करने का। ठीक है, आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अंत्योदय योजना का संबंध किससे है? तो अंत्योदय योजना का संबंध किससे है? ई गवर्न से, कंप्यूटर शिक्षा से, खाद्य सुरक्षा से या फिर ग्रामीण रोजगार से। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही हो जाएगा, खाद्य सुरक्षा। आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, वाहन चलाते समय निम्नलिखित में से आवश्यक नहीं है। तो क्या इनमें से आवश्यक नहीं है? हाँ, ड्राइविंग लाइसेंस होना ही चाहिए, मोबाइल का प्रयोग ना करना चाहिए, ठीक है, नहीं करना चाहिए, नशे करके वाहन ना चलाना, उच्च शिक्षित होना, ये ज़रूरी नहीं है। ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा, क्योंकि आप शिक्षित नहीं भी हैं और अगर आपके पास स्किल है ड्राइविंग का तो आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। अंगकोर वाट का विष्णु मंदिर कहाँ स्थित है? तो अंगकोर वाट का विष्णु मंदिर यहाँ पर स्थित है कंबोज में। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा। अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से हर्ष के समय प्रचलित कर नहीं था, इनमें से कौन सा हर्ष राजा थे तो उनके समय कौन सा प्रचलित कर नहीं था? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन रतन बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए अपने अगले प्रश्नों की ओर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ठीक है, हम्मीर महाकाव्य के रचनाकार का नाम है। तो हम्मीर महाकाव्य के रचनाकार कौन थे, यानी कि कौन इस, इसको बनाए थे, रचित थे, इसके रचयिता। तो इसके रचयिता थे यहाँ पर प्रश्न नंबर उनचास का ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा, नयचंद्र सूरी। नयचंद्र सूरी ने हम्मीर महाकाव्य की रचना की थी। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लोहागढ़ किले का निर्माण किस शासक ने किया? महत्वपूर्ण प्रश्न, लोहागढ़ किले का निर्माण किस शासक ने किया था? तो इसका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही हो जाएगा, सूरजमल। सूरजमल ने लोहागढ़ किले का निर्माण करवाया था। आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, नथमल हवेली कहाँ स्थित है? जल्दी से बताइए। तो नथमल हवेली आपका स्थित है यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन जैसलमेर में। जैसलमेर में आपका नथमल हवेली स्थित है। आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। ननकाना साहिब किस संत का जन्म स्थान है? तो ननकाना साहिब कि, किस संत का यहाँ पर जन्म स्थान है? तो ये जो अभी फ़िलहाल पाकिस्तान में पड़ता है, तो ये नानक, गुरु नानक जो थे, नानक, नानक देव का जन्म स्थान है। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अवनद्धवाद है, अवनद्धवाद इनमें से कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इकतारा। इकतारा जो है एक अवनद्धवाद है। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय मानक समय रेखा किस नगर से होकर गुजरती है? तो भारतीय मानक रेखा किस शहर से होकर गुजरती है? कोलकाता, इलाहाबाद, मुंबई या फिर दिल्ली? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो इलाहाबाद। ठीक है, आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, थार रेगिस्तान क्षेत्र में पाई जाने वाले घास का प्रकार है। पहला ऑप्शन है केर, दूसरा ऑप्शन है थोर, तीसरा ऑप्शन है आरना और चौथा ऑप्शन है सेवन। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा जल्दी से बताइए। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार सेवन। ठीक है, आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, राजस्थान में जल विभाजक रेखा है। तो राजस्थान में जल विभाजक रेखा क्या है? तो इसमें जो होता है अरावली पर्वत जो है, जिसके कारण राजस्थान में जल विभाजन होता है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से जायद की फसल है। तो इनमें से कौन सी जायद की फसल है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बरसीम। बरसीम एक जायद फसल है। ठीक है, आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से धात्विक खनिज है, मेटालिक मिनरल जिसे आप बोलते हैं, तो धात्विक खनिज इनमें से कौन सा है? तो तांबा अयस्क इनमें से धात हाँ धात्विक खनिज है। तांबा आपको पता होगा कि धातु है कि, तो ये एक धात्विक खनिज हो जाएगा तांबा अयस्क। अगला प्रश्न हमारा है, मानव विकास सूचकांक के आंकड़े जारी किए जाते हैं। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जिसे आप बोलते हैं एच डी I, मानव विकास सूचकांक के आंकड़े कौन जारी करता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार पूछे गए हैं, तो इसको स्टार मार्क कर सकते हैं। इसका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पर, भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। तो भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे, ना कि प्रमुख थे। प्रमुख नहीं थे बल्कि वो एक अस्थायी अध्यक्ष थे। प्रमुख की बात करें तो इसका सही आंसर यहाँ पर अंबेडकर होता, ठीक है, जो कि ऑप्शन में नहीं है लेकिन याद रखिएगा आप, ठीक है। अब भारतीय संविधान सभा के प्रमुख कौन थे? प्रारूप कमेटी के प्रमुख अंबेडकर थे, लेकिन अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों से खतरनाक कार्य नहीं कराया जाना चाहिए। इसका संबंध किससे है? तो इसका संबंध शोषण के विरुद्ध अधिकार से है, ठीक है। तो चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को खतरनाक काम नहीं करवाया जाना चाहिए, क्योंकि वे ही हमारे देश के भविष्य हैं, ठीक है। तो अगर बच्चे ही काम करने लगे खतरनाक काम तो देश का भविष्य कौन संभालेगा, है ना। इसीलिए सरकार ने यहाँ पर शोषण के विरुद्ध अधिकार अधिनियम लागू किया था। राष्ट्रपति के पद न्यूनतम आयु होनी चाहिए। तो राष्ट्रपति के पद हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो कम से कम आपकी साल यहाँ पर आयु पैंतीस वर्ष की होनी चाहिए, तभी आप राष्ट्रपति के लिए एलिजिबल हो गए। आइए अगला प्रश्न हमारा है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न। तो प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। और एक एक और प्रश्न कभी कभी पूछ लिया जाता है कि बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो हाँ, बक्सर का युद्ध याद रखिएगा कि ये सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Canning, Lord Clive, Lord Bentinck या फिर लॉर्ड मेयो। तो इनमें से इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा जल्दी से बताइए। तो इसका लॉर्ड बेंटिंक बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके प्रयासों से पारित किया गया? तो इसमें बहुत बड़ा योगदान था। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब लागू हुआ था? तो अठारह सौ छप्पन में। और इसमें अहम योगदान ईश्वर चंद्र विद्यासागर का था, जो महिलाओं के साथ हमेशा खड़े रहते थे नारीवादी आंदोलन में। हमारा अगला प्रश्न है, संपत्ति के निकास का सबसे पहला विरोध किसने किया था? तो संपत्ति के निकास का सबसे पहले विरोध किया था यहाँ पर दादा भाई नारोजी ने। ऑप्शन नंबर दो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न यहाँ पर है, सॉरी, काफ़ी आगे बढ़ गया। तो हम लोग प्रश्न नंबर सड़सठ पे थे, ठीक है। ये सारे प्रश्न भी हम लोग देखने वाले हैं जल्दी, ठीक है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत भारत को यहाँ पर बर्मा से पृथक कर दिया गया था, यानी कि अलग कर दिया गया था। तो कब हुआ था ये? तो बर्मा से हम लोग कब अलग हुए थे? इसका सही आंसर हो जाएगा 1935 ईस्वी में हम लोग अलग हो गए थे, ठीक है, अंग्रेजों द्वारा। अगला प्रश्न हमारा है, भारत की थल सीमा की लंबाई कितनी है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न, तो इसका सही आंसर 15,200 किलोमीटर हो जाएगा। और वहीं भारत की अगर समुद्र पार या रेखाओं की सीमा रेखा की बात करें तो ये 7,516.6 किलोमीटर है, ठीक है, याद रखिएगा ये, ये भी कभी-कभी पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पर रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद जी ने। ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, डाकन प्रथा पर सर्वप्रथम रोक लगाने वाला राज्य था। तो डाकन प्रथा पर सबसे पहले किस प्रांत ने रोक लगाई थी? तो इसका सही आंसर उदयपुर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। और डाकन प्रथा क्या था? डाकन प्रथा ऐसा माना जाता था कि डाइन है और होता है ना गांव घर, देहातों, देहाती क्षेत्रों में गांव घर में डाइन वो ऐसा समझ के और लोग उसे मारते थे, ठीक है। आइए हमारा अगला प्रश्न है, गणित के प्रश्नों के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने फाइनली बधाई हो आपको कि हम लोगों ने सामाजिक विज्ञान के प्रश्नों को टोटल देख लिया है। अब हम लोग शुरू करने वाले हैं किससे, गणित विषय के प्रश्न, जो कि काफ़ी डिमांड में था। तो सबसे पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर है, जैसे यहाँ पर <clears throat> इसका मान तो काफ़ी आसानी से आप निकाल सकते हैं। तो इसको इससे गुना किया जाता है, चार तिया बारह और एक जोड़ दीजिए तो इसमें तेरह बटा चार, तेरह बटा चार, ठीक है, आप लोग लिख लीजिएगा तेरह बटा चार। और उसके बाद इसमें भाग दिया गया है, तो भाग में आपको पता होगा उलट दिया जाता है, पहले आप भाग लिख लीजिए ऐसे करके, तो चार इकाई चार, चार इकाई चार और एक इसमें जोड़ दीजिए तो आपका पाँच बटा चार आता है, वो आपको पता होगा। तो पाँच बटा चार है ना, तो ये भाग है तो ये उलट जाएगा तो चार बटा पाँच हो जाएगा ये, और चार बटा पाँच हो जाएगा तो ये तो कट ही जाएगा, तो तेरह बटा पाँच आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक, ठीक है। आपको पता होगा, आसानी से आप लोग निकाल सकते हैं। दिए गए समभुज में अधिकतम कितनी सममित रेखाएं खींची जा सकती है? सममित रेखाएं, सिमेट्री, ठीक है, तो कितनी सममित रेखाएं खींची जा सकती हैं, यानी कि कित, कौन सा लाइन, कितना लाइन हम खींचें कि बराबर बराबर रेखाओं में बढ़ सकती है, ऐसा कितना लाइन हो सकता है इसका? तो एक हो सकता है, फिर आपका दो हो गया, यहाँ से ऐसे करके कर सकते हैं, दो हो गया। और उसके बाद प्रश्न नंबर बहत्तर का यहाँ पर देखिए, और फिर तीन हो गया, ठीक है, तीन, फिर आप यहाँ ऐसे खींच सकते हैं चार, ठीक है, तो टोटल चार आप लोग खींच सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। आइए अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न यहाँ पर है, ठीक है, दिए गए चित्र में कोण x का मान क्या होगा। तो कोण x का मान आपको ज्ञात करना है, x का मान ज्ञात करना है आपको, तो वो आप लोग कैसे निकालेंगे। इसको निकालने के लिए यहाँ पर देखिए, जैसे आपको पता होगा कि ये टोटल जो होगा, ये टोटल जो एंगल यहाँ पर 180 डिग्री का बनेगा, कोण 180 डिग्री का बनेगा। तो यहाँ पर देखिए 110 है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा 70, 70 होगा ना, यहाँ पर 70 डिग्री बनेगा। तो 70 डिग्री बनने के बाद यहाँ पर देखिए आप कि 70 डिग्री के बनने के बाद यहाँ पर सात सौ तेरह, सात सौ तेरह यानी कि 130 और 130, और टोटल इसमें आपको पता होगा कि त्रिभुज में टोटल मान 180 डिग्री का होता है, तो सात सौ तेरह यानी कि 130, 180 में 130 घटा दीजिए तो आपका 50 डिग्री आ जाएगा, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। आइए अपने अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। इसमें x का मान आपको ज्ञात करना है, तो x का मान आप कैसे ज्ञात करेंगे। यहाँ पर देखिए दो एक्स है और ये ये देखिए ये जोर में है तो इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस सात हो जाएगा इधर, माइनस सात, तो पंद्रह में से सात जाएगा कितना बचेगा, आठ बचेगा, और दो एक्स इधर रहेगा तो जो दो चौक आठ हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर दो आपका सही हो जाएगा। सॉल्व कर लीजिएगा, कोई परेशानी आए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। काफ़ी आसान सा प्रश्न है ये सारे। चौदह बारह सोलह आठ दस का समानांतर मध्य होगा, तो समानांतर मध्य निकालने के लिए आप लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इन सभी को जोड़ के उसके बाद इसको जितनी भी संख्या है उसे भाग दे दीजिए। एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच संख्याएं हैं, तो इसको जोड़ लीजिए। तो चौदह बारह कितना हो जाएगा, बारह बारह चौबीस, दो छब्बीस, छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस और फिर दस छत्तीस, छः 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 बारह बयालीस, बयालीस आठ पचास, पचास दस साठ, और टोटल कितना है इसमें, यहाँ पर पाँच संख्याएं हैं टोटल, तो साठ बटा पाँच, साठ बटा पाँच करेंगे तो आपका बारह आ जाएगा, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर दो आपका सही हो जाएगा, समानांतर मध्य। आइए अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न यहाँ पर है, अगला प्रश्न आपका कौन सा है, ये रहा। एक समभुज जिसके प्रत्येक कोण, सॉरी ठीक है प्रश्न आ रहा है, एक समभुज जिसके प्रत्येक बाह्य कोण 45 डिग्री है, में भुजाओं की संख्या कितनी होगी। तो आप लोग निकाल लीजिएगा, ये काफ़ी आसान सा है। ये इस फार्मूला पर बनेगा, यहाँ पर कैसे बनेगा, ये बनेगा इस फार्मूला पर, n minus two into one eighty, n minus two ठीक है। अभी माउस से लिखाया जा रहा है इसीलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप लोग समझ सकते हैं। N minus two into one eighty पे इसको बैठा दीजिएगा तो इसका मान आ जाएगा। और एन यहाँ पर क्या है, एन आपका यहाँ पर नंबर ऑफ साइड्स है, ठीक है, बराबर 45 डिग्री ऐसे लिख के और इसको हल कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, यदि दो वृत्तों के व्यास का अनुपात चार दशमलव रेशियो पाँच है तो दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों को अनुपात क्या होगा? तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? तो आप याद रखिएगा, इसका शॉर्ट ट्रिक ये है कि अगर क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा तो इसके लिए आ, चार का वर्ग कर सकते हैं और पाँच का वर्ग करेंगे तो डायरेक्ट सोलह रेशियो पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। और किसी बहुलक में यदि आठ शीर्ष एवं छः फलक हो तो उसके किनारों की संख्या कितनी होगी? पॉलीहेड्रॉन जिसके आठ वर्टेक्सेस और छः फेसेस रहेंगे तो उसके एजेस क्या होंगे, ठीक है। और अच्छे से फंक्शन नहीं कर रहा है आज हम लोगों का माउस, तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। All the very best.